गरीब बहु बनी डॉक्टर। सुबह सुबह सास और उसकी पड़ोसन गप्पे लड़ा रही थी।
और मीना कैसी है? आज कैसे आना हुआ, बहुत दिनों के बाद आई हो।
अच्छी हूँ, बस आ गई तेरी याद और मैं चल पड़ी तुझे मिलने।
चाय बनवाऊं क्या तेरे लिए?
ना रहने दे, क्यों परेशान कर रही है बहू को, मैं घर पर ही पी लूंगी।
इसमें परेशानी क्या है, चल बना ही देती हूँ।
अगर बनवानी होती तो अब तक बनवा लेती।
अच्छा, अब तो बनवानी पड़ेगी।
अरे मैं तो मजाक कर रही थी, तुम इतनी सीरियस क्यों हो रही हो? तुम्हारी बहू क्या कर रही है?
पोछा लगा रही है अंदर।
ऐसी बात नहीं है, अगर वो नौकरी करेगी तो तुम्हारे घर के हालात सुधर जाएंगे।
ना ना, वो घर ही संभाल ले, इतना ही काफी है, घर का खर्चा तो मेरा बेटा देख लेगा।
चल ठीक है, वो तुम्हारी सोच और तुम्हारे घर में कौन होती हूँ तुम्हें सुझाव देने वाली।
ऐसे बात नहीं है, तुम भी तो हमारे घर के सदस्य के जैसी ही तो हो।
चल ठीक है, मैं चलती हूँ।
ऐसा कहकर उनकी पड़ोसन वहाँ से चली जाती है। बहू उनकी सारी बातें सुन लेती है। अगले दिन बहू सास के पास आती है।
तो माँ जी, आपने क्या सोचा?
किस बारे में?
मेरी पढ़ाई के बारे में।
वो तो मैंने मीना के सामने उसकी इज्जत रखने के लिए कह दिया, बाकी तो तू पढ़ेगी तो घर के सारे काम कौन करेगा? ये पढ़ाई हमारे जैसे लोगों के लिए नहीं होती, तुम घर के काम में ध्यान दो।
ठीक है माँ जी, अगर आप ऐसा चाहती हैं तो कोई बात नहीं।
अगले दिन नत्थू की तबीयत खराब हो जाती है।
अरे बहू, देखो ना ये क्या हो गया है मेरे नत्थू को।
चलो माँ जी, इन्हें हॉस्पिटल लेकर चलते हैं।
सास बहू दोनों नत्थू को हॉस्पिटल लेकर जाते हैं।
देखिए ना डॉक्टर साहब, इनके तबीयत बहुत खराब है।
जी अभी देखता हूँ। इन्हें तो बहुत तेज बुखार है।
आप इनका जल्दी से इलाज कर दीजिए।
पहले आपको इनकी दवाइयों के और इलाज के लिए बीस हजार रुपये भरने पड़ेंगे, उसके बाद ही मैं इसका इलाज करूंगा।
एक गरीब परिवार के लिए इतने पैसे तो बहुत ज़्यादा होते हैं।
अब क्या करें माँ जी?
बहू तुम्हारे जो गहने रखे हैं हमें वो बेच देने चाहिए।
हाँ, ठीक कह रही हो माँ जी।
सास बहू गहने बेच देते हैं और नत्थू का इलाज डॉक्टर से करवा देते हैं। फिर सास सोचती है।
दुनिया में हमारे जैसे बहुत सारे गरीब लोग रहते हैं जो अपना इलाज नहीं कर सकते।
फिर बहू से कहती है, बहू अब तुम डॉक्टर की पढ़ाई करना ताकि तुम एक अच्छी डॉक्टर बनो और गरीबों का फ्री में इलाज कर सको। बहू बहुत ज़्यादा पढ़ती है और फिर वो डॉक्टर बन जाती है। वो सबका फ्री में इलाज करने लग जाती है। लेकिन कहते हैं ना, पैसा सबको लालची बना देता है और सबको अंधा कर देता है। बहू जिस मकसद से डॉक्टर बनी थी वो उसे भूल जाती है। वो धन के पीछे इतनी अंधी हो जाती है कि सभी से पैसे लेने लग जाती है। इससे सास परेशान हो जाती है और बहू से कहती है।
अरे बहू, तुझे पता है तू ये क्या कर रही है?
क्या माँ जी?
तुम गरीबों का फ्री में इलाज करने के लिए डॉक्टर बनी थी, लेकिन तुम तो उनसे भी फीस लेने लगी हो।
अरे माँ जी, फीस तो लेनी ही पड़ेगी, अब बिना पैसे के काम करने का क्या फ़ायदा?
सास बहू को सीख देने के लिए नत्थू को बीमार होने की एक्टिंग करने के लिए कहती है।
अरे बहू, देखो नाथू के पेट में दर्द हो रहा है, जरा चेक कर।
अभी देखती हूँ माँ जी।
क्या हुआ है नत्थू को?
हॉस्पिटल जाकर चेक करना पड़ेगा।
सास बहू नत्थू को हॉस्पिटल लेकर जाते हैं।
डॉक्टर साहब जल्दी से इन्हें चेक करते हैं।
पहले इनके घर वालों से पैसे जमा करवाओ, फिर इनका इलाज करेंगे।
ये मेरे पति है, आप हमसे पैसे लेंगे।
सॉरी सॉरी, चलो चेक करते हैं।
अच्छा बहू, ये तेरे पति है, इसीलिए इसे तुम पैसे लेने से मना कर रही हो, लेकिन गरीबों से पैसे लेती हो। नत्थू को कुछ नहीं हुआ है, इसे मैंने कहा था बीमार होने की एक्टिंग करने के लिए, इसे कुछ नहीं हुआ है। मैं तुझे सीख देना चाहती थी। तुम गरीबों का फ्री में इलाज करने के लिए डॉक्टर बनी थी, लेकिन तुम अपने लक्ष्य से भटक गई, इसीलिए मुझे ये सब करना पड़ा।
माँ जी, मैं पैसे में अंधी हो गई थी, मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं अब से गरीबों का फ्री में इलाज करूंगी।
और आखिर में बहू सुधर जाती है और अच्छे काम करने लगती है। तो दोस्तों, देखा आपने कि जो लोग अपने लक्ष्य से भटक जाते हैं, हमें उन्हें उनकी मंजिल तक पहुंचाने में मदद करनी चाहिए और उन्हें सीख देनी चाहिए। धन्यवाद। लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो।